लैंग्वेज कर चाहिए है? अज हमने ये प्रेस कॉंफरेंस जो रखी है ये हमारे एरिया शाली बंडा में एक murder case और attempt to murder case की बारे में सभी को brief करने के लिए रखी गई जून 18 की रात को एक money dispute पैसे के उपर होने वाले जगड़ा किस तरह से इस murder की वारदात को अंजाम दिया और मक्का कॉलिनी शाली बंडा में पहले जो एक छोटा सा पैसे के लिए छगड़ा हुआ था मजर और सोहिल के बीच में उसमें कई लोग बाद में आके इन्वाल्व हो गया और वाजे जो इसमें इंजोर है और रफीक शिम्ला जो इसमें इंजोर है उसके राबा इंजोर इसके वज़े से जिसका टेथ हो गया और साजिर और खादिर जिनको माइनर इंजिरी हुई है इन चार लोग पर अटाक किया जिस अटाक में कुल मिला के 18 लोग इंवाल्व पाए गए हैं और उनमें से 12 लोग हमारी कस्टिडी में हैं अरेस्टेड हैं जिसमें में एवन जिसने की में अटाक किया रफीक शिम्ला को स्टैब किया वाजित को अटाक किया और जिसकी वज़े से इसमें शिम्ला की डेथ हो गई और वाजित भी गंभी तरीके से जक्नी हुए एटू उसका साथी है हुसेनी पाशा जिसका दूसरा नाम आशू है एट्री मौमद एट्री मौमद स्माइल कि एट्ववल सेफली खान अब्दूला खान शेक दस्तिगेश साइद याकूबली ओस्मान बिन खाली त्यामनी एंद अमान अली हाश्मी और दस्तिगेश्ट जिसमें से टोटल मिला कि 18 लोगों में से हमने 12 लोगों को एरेस्ट कर लिया है जिसमे इसमें DCP Task Force रश्मी बेरुमल IPS, Additional DCP South Zone शेक जांगिर, Additional DCP Task Force A.S. श्रिनिवास राओ, ACP चातरीना का चंदरेशेकर, इसमें इंस्पेक्टर उफ शाली बंदा पुली स्टेशन एस रभी कुमार, विट टास्क पॉर्स टीम सें सपोर्ट फॉफिसर्स लाइक S. शेशू, जानईया, कॉंस्टेबल मुर्ली, श्रिकांद्राव, साही बावा, विपुर्शुत्तम. जडरली यह जो बारदात हुई है, उससे हमें यह मालूम पड़ा है कि यह जो बाड़िली ओफेंसे और जो रीसेंट इंसिडेंसे वे जिसमें एक तरी के से गैंग के तरह लोग एक तरह से दूसरे पर अटाक कर रहे है, वो कही न कही जो यह पूरा माहौल चला है हमारे एरिया में जिसमें लेट नाइट शॉप्स ओपन रहते हैं, लोग इधर उदर घूंगते रहते हैं और इस तरह की एक्टिविटीज इस तरह के माहौल रहने से इंकरेज होती हैं, तो पिछले चार-पांच दिन से हमने ओल सिटी में नहीं, इनफेक्ट पूरे हैदरवाद में इस तरह के की इलीगल रणिंग ऑफ इस्टाबिश्मेंट बियॉण पर्मिटेड आर्स को प्रिवेंट करने के लिए कई सक्ती से कदम उठाए हैं, पर इसके बावजूद भी नोटेस क्या जा रहा है कि कुछ शॉप्स इन इस्टाबिश्मेंट जो हैं वो बैक डॉर से या फिर एक बार बंद कराए जाने के बार दुबारा कोल के और गलत तरीके से बियॉण परमिटेड आर्स इसको रन कर रहे हैं, कई लोगों को डिसार्मिंग पराशनक एक हम कंड़क कर रहे हैं जिसमें सेंग्जेब्स की ओर्डस की अनुसार में पूरे घ्रवाद बे हम लोग चेकिंग कर रहे हैं कि कुछ लोग आर्म लेके गूंब रहे हैं या कुछ लोग चोटे-चोटे पेपर कटिंग नाइस ले तो हम्हारी सबसे यह गुजारेश है कि जो भी लीकली अलाओड है उस तरह से हम एक अमन चैन और शांति का महल बना सकते हैं और इस तरह को प्रिवेंट करने के लिए और इस तरह कि क्राइम को होने जो को बनाइया और जो भी प्रद गलत काम रहे हैं उनको यह वड्निंग है कि किसी भी तरीके का इसमें tolerance acceptable नहीं है zero tolerance हमारी policy है इस तरीके के illegal running of shops and establishment and carrying of arms by persons even including some binders और हमारी गुजारेश parents and family members से भी है कि अपने जो wards हैं उनके जो बच्चे हैं को काउंसिल करें कहीं चोटे-चोटे बच्चे 15-16 साल के चोटे-चोटे गांजा पैकरिस लेकी घूम रहे हैं और उस गांजा या टैबलेट्स कुछ है नशे में उनको यह होश ही नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं तो इसमें बहुत इंपर्टन रोल जो ऑफैमिली का है उनके पैरेंस का है जिनको हम कुछ दिनों से कांसिल भी करें और आने वाले टाइम में कांसिलिंग के साथ सक्ति से इस पर कारवाई भी करेंगे तो यह प्रेसमीट में यह भी गुजारश करते हैं कि जो भी पब्लिक है शॉपस एंट इस्टाब्लिश्मेंट्स है पैरेंस है हमारे इस मुहीं में हमारा साथ दे और इस सारी जो हमने गाइडलाइंस लिया उस पर जीरो टॉल्रेंस पॉलिसी हमारी है इसी के साथ साथ एक दूसरा क्राइम भी उसी रोज